इस वीडियो एपिसोड में आप समों का स्वागत है बैंकिंग एक्जाम, SSC और रेलवे इन समों में सिंप्लिफिकेशन एक इंपोर्टन पार्ट है हालाकि थोड़े थोड़े अंतर के साथ सिंप्लिफिकेशन कोश्चन्स मैजिक की तरह होते हैं अगर आपने उस नजर से उसे देख लिया तो फिर सॉल्व हो गया जादतर कोश्चन बिना पेंट पेपर के हो जाते हैं कभी कभी उनकी जरुवत पढ़ती है आकुडों को डेटा को देखने का नजरिया अगर आपको पता है तो फिर मजा ना आ जाए आईए बताता हूं इस सेट में फिर एक बार कि ऐसे कुश्चन्स को कैसे सॉल्व करते हैं आईए बैंकिंग एग्जाम एक अलगी तरह का अबजेक्टिव अप्रोज खुशता है दरसल कम समय में आपको क्वेश्चन्स बनाने होते हैं कंसेप्ट जदी क्लेर है अबजेक्टिव वे से उसका अप्लिकेशन आपको आता है तो विदिन गिवन टाइम आप उसको सॉल कर सकते हैं मेरे हजारों की संख्या में जो स्टूटन्स सकस्पुल रहे हैं उन्होंने इसको अप्जेक्टिव अप्रोज को अपनाया है जिसने उनको वहां तक पहुँचाया दरसल वीडियोज की रूप में जो कंसेप्ट है वो सामने है और उसमें लगाता आपको क्वेस्टिन्स की ज़रूत पड़ती है जिनको सॉल्ड भी होना चाहिए और प्रेक्टिस सेशन भी होना चाहिए अमरसर.in पर यही फैसिलिटी अवेलेबल है वीडियोज कंसेप्टियल प्रेक्टिस और इसके साथ साथ पीडियम सौड प्रेक्टिस और उसमें लगातार परवर्तन यानि पढ़ानी का एक नया तरीका आईए अमरसर.in पर आप सबों का स्वागत है और इस नए सिस्टम का आप लाव उठाए अमरसर.in सबसे पहले एक जलक आप क्वेश्चिन देखें फर्स्ट क्वेश्चिन साल्व करनी का तरीका और एक्स्प्लानेशन दूनों बाते हैं सबसे पहले साल्व कैसे किया जाया है 305% और 12% बोलिगा 36.6% ऐसे बताता हूं कैसे 6.4% of 800 6.4 into 8 8 square into 8 8 cube 512 और इसे हमने कहा ऐसे क्या ये अंसर ने हो गया 87.8 एंसर ना हो गया बताता हूं कैसे सी दा एंसर बट इस वोट बीड राइट अप्रोच ऐसे ही आपको जाना चाहिए 3.05% of 1200 इसे हमने लिया 305% of 1200 इसे हमने लिया 300% of 1200 300% of 1200 plus 5% of 12 1200 था ना डेसिमल हटा दिया हमने तो 12 हो गया है 300% of 12 plus 5% of 12 300% मतलब 3 times इसका मतलब 3 times या आप जानते हैं इसले बन में होता है 10% मतलब 0.6 दूसरा पार्ट ये पहला पार्ट था जिसको हमने ऐसे किया ऐसे दूसरा पार्ट जो है इसे हमने किया 6.4 into 8 8 क्यूब मतलब into 0.1 into 8 क्यूब ऐसा हमने दिखता है कि नहीं ज़रा बताई तो क्या हम इसे 512 लिखने के बाद बन प्रेस के बाद डेसे मन न दें ठीक है next second question second number question देखे approach क्या होना चीए बनाने का 14 into 4.5 देखे 7 into 9 63 क्यूँ न करें 7.4 into 3.5 3.7 into 7 4 into 7 28 क्यूँ न करें और ये 2.1 क्यूँ न करें क्यूँ न करें और माइनस है ना ठीक है चलिए अगर लेस कर भी लेते हैं तो 25 ऐसे लेस करना नहीं चाहिए तो ये होता है 25.9 26 लेस कीजिए 37.1 एंसर ये एक्जाम में बनाने का तरीका होगा अब ये हो क्या रहा है तो 14 into 4.5 इसे हम 7 into 9 क्यों न करें 63 क्यों न हो जाए और ये 7.4 into 3.5 को हम 3.7 into 7 क्यों न करें और ये करते समय हमें क्या नजर आता है आपको पता है 3.7 into 7 नजर नहीं आता ये नजर आता है और ये करेंगे तो समझ रहना क्या होगा into 7 करेंगे तो क्या होगा 28 and minus 2.1 ऐसे, ऐसे, ऐसे ये जो हमने रिजल निका रहा 25.9 जहां से आया और ये 37.1 और ये 37.1 एंसर दीज एंसर ठीक है Next Next, third number question Third number question क्या है 22 by 5 बोले 22 by 22 by 5 बोले into 10 by 3 बोले minus what is equal to 5 and 1 by 3 है चलीष जैसे भी बोले 5 and 1 by 3 बोले ये क्या है ये क्या आया ये क्या आया हम दो बोल सकते हैं 44 by 3 नहीं 3 into 7, 7 into 2 14 ऐसे बोले और 2 by 3 ये best way है करने का वो भी इसको इधर ले आएंगे तो 5 and 1 by 3 5 less हुआ तो 9 हुआ और 1 by 3 ये less हुआ तो 9 and 1 by 3 हुआ 9 and 1 by 3 कहीं नहीं है ये ननव देजे जांसर बताता हूँ क्या हुआ असल में होता क्या है 22 by 3 को क्या हम 7 plus 1 by 3 नहीं लिख सकते और into 2 जब इस system को करेंगे इस system को जब हम into 3 करेंगे तो क्या ये 21 plus plus 21 plus ये क्या था into 2 था 2 था तो क्या ये 14 plus 2 by 3 नहीं होगा उसके बाद तो चीजें क्लियर हैं क्ये क्या है आगे बने अगले कॉस्टिन की योग ये SBI का आया हुआ कॉस्टिन सेट है इसलिए हर कुस्टिन में कुछ न कुछ है तफ जैसा कुछ नहीं है कॉन सब चेक हर जगा होता है ये 7, 9, 9, 5 देखिए डिवाइड़ बाइड़ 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 देख करके डर लगता है लेकिन अगर मैं ऐसे करूं कि डिवाइड करना है 123 इंटू 5 से किसको 7, 9, 9, 5 को दोनो 2 से मंटिप्लाई कर दे जो मैं बार बार कहता हूँ बार बार कहता हूँ कि जब पे यूनिट प्लेस पर 5 हो और दोनों जगा हो तब तो सोने पे सुहागा 2 से मंटिप्लाई करते ये 123 रहने दीजिए ये 10 हो जाएगा ये तो डबल हो ही नहीं रहा कैसे नहीं हो रहा है 1000 से 5 less 16, 1000 से 10 less 15, 990 क्यों नहीं लिखे और अब 123 से ना कटे ये हो नहीं सकता 4 डिजिटल नंबर है, नंबर है, छुटा नंबर है, हम कैंसल कर सकते हैं ये अगर अगर वन ताम करेंगे तो 123 यानी 369 3 times, यानी 13 is answer 13 मतलब 3 is answer, ठीक है? अगर आप एक नजरिये से देखें, तो जो मुझे दिखता है कि decimal के right side का part अलग, left का अलग, इसका 18 छीन लिया इसे 19 चाहिए, one छीन लिया, one हो गया ये one, इसे दे दिया और यहाँ 34 बच गया, 34 बच गया, और कितना बचा? ये one seventy, one seventy, क्योंकि ये हमने इसे one बना दिया था one seventy को 46 निकाल के 30 दे दिजी, 16 इसे दे दिजी, 78 न हो जाए ये two hundred न हो जाए, ये three thousand न हो जाए three two seven eight point three four, बताता हूं डिटे, three two seven eight, seven eight देखी कितना close है, three two seven eight, देखी कितना close है लेकिन ऐसे ही cases में ननव दिज होने का chance बनता है देखी हमने किया क्या, हमने zero point, 0.18 plus 0.35 plus 0.81 को ये इसे दे दिया, यहां से भी one दे दिया, one दे दिया, तो ये one point three four पूर्ना हो गया, और इस one को जब यहां दे देते हैं, इस one को जब यहां दे देते हैं, तो ये one seventy होता है, ये three thousand लेते हैं, और forty six में, thirty इसे देते हैं, और sixteen इसे देते हैं, ये sixty-two, ऐसा बस्ता है, क्या ये two hundred ना हो, क्या ये three thousand ना हो, क्या ये seventy-eight ना हो, three thousand two hundred seventy-eight, ये one देकर, ये one जा चुका है तर, three four, बचेगा कि नहीं, और समरी में हाया, इसका अंसर हुआ, none of these, बेहत शांदार question, अगला, six number question, six number question में क्या है, 19 square उदर गया, 21 square minus 19 square a square, a square minus b square, a plus b, 40, a minus b, 280 square, 6400 answer, man में होगा, man में होगा, man में होगा, question mark का जो square root है, हमने कहा, 21 square minus 19 square, इसे हम a plus b, अब लिखने पर लगएगा, कितना लंबा चौड़ा लिखा जा रहा है, आपको पता है, ऐसा लिखने का क्या मतलब है, ये सब तो मन में होता है, 14 to 2 is equal to 80, तो question mark होगा, 80 का square, यानि के 6400 answer, ठीक है, देख लिजी एक बार, मुझे पूरी उम्मीद है, कि simplification के इस episode को, आप सब उन्हें enjoy किया होगा, आपको पढ़ने में मजा रहा होगा, यही तो महिदार बात है, कि mathematics से आपको लगाओ होना चाहिए, फिर आप जी जान से उसके पीछे लग जाएंगे, और आपको वो result मिनेगा, जो आप चाहते रहें, all the best.